Hello guys and welcome to the channel Next Exam IQ. So in this video we will discuss about some topics of JKPSI जो कि लिए आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेंगे। इस ना कि ये डिस्कस करना है, उसके साथ हम लोग आपके लिए एक सरप्राइज़ भी लाए हैं। सो, वीडियो के आखिर तक बने रहें, हम आपको एट the end वो सरप्राइज़ भी ज़रूर बताएंगे। सो, हमने इतने बड़े अम्ब्रेला सिलेबस से यही टॉपिक्स क्यों चुने हैं, इसके लिए इसके पीछे भी एक बहुत बड़ा कारण है, क्योंकि ये जो टॉपिक्स हैं, ये जो एक सब्जेक्ट्स हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं और हर बार एडवांटेजियस रहे हैं, क्योंकि यही मार्क्स यहाँ, यहाँ से ही आपको मार्क्स दिलवाए जा सकते हैं, क्योंकि हमारे पास टाइम बहुत कम रह गया है। और जेकेपी, जेकेएसएसबी के चेयरमैन ने भी अनाउंस कर दिया है कि जो भी हमारे एग्ज़ाम्स हैं वो टाइम पे होने वाले हैं, कोविड फैक्टर नहीं रहने वाला है। सो, अब हमारे पास 40 दिन बचे हैं। सो, 40 दिन में ऐसा हम क्या करें कि हमारा जो एग्ज़ाम है वो पास हो जाए और अब उसके बाद हम फिज़िकल के लिए तैयारी कर सकें। सो, ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है। इस वीडियो में ही लाइक आप कह सकते हो कि ये लक्ष्मण बाण रहने वाला है ये वीडियो आपके लिए, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग ऐसा सरप्राइज़ लेके आए हैं जो कि आपके लिए एक आपके मर्ज़ की दवा कह सकते हैं, आपको काम आएगी ये, ठीक है। वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहें। सो, पहला टॉपिक जो हमें डिस्कस करना है वो है हिस्ट्री, क्योंकि हिस्ट्री से बहुत क्वेश्चंस आते हैं। लास्ट टाइम भी JKPSI में हिस्ट्री से एक क्वेश्चन आपको मैं डिस्कस ज़रूर करूंगा, जो कि जे एंड के बेसिस है कि फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल कहाँ हुई थी और किसके टाइम पे हुई थी। वो कश्मीर में हुई थी, कनिष्का के टाइम पे हुई थी, ठीक है। ऐसे क्वेश्चंस हमें ज़रूर देखने को मिलेंगे इस एग्ज़ाम में भी। ऑल्दो ये जो भी लेवल होगा पिछले एग्ज़ाम से इसका लेवल थोड़ा बड़ा होने वाला है, क्योंकि कंपटीशन बढ़ चुके हैं, ठीक है। तो डिस्कस करते हैं हिस्ट्री। हिस्ट्री को हमेशा हमने तीन भागों में डिवाइड करके पढ़ा है, ठीक है। एंशिएंट हिस्ट्री, मेडिवल हिस्ट्री और उसके बाद मॉडर्न हिस्ट्री। एंशिएंट हिस्ट्री में ऐसा क्या पढ़ा जाए, क्योंकि at the end modern history से आपको लाइक आप कह सकते हो कि 10 में से 7 क्वेश्चन जो हैं आपको मॉडर्न हिस्ट्री से देखने को हमेशा मिलते हैं और हर पेपर में देखने को मिलते हैं। इंडिया के जितने भी एग्जाम्स होते हैं, छोटे से लेके बड़ा, अगर उसमें अगर सिलेबस है, सिलेबस में अगर हिस्ट्री है तो मॉडर्न हिस्ट्री में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। लेकिन हम तीन, तीन तो छोड़ नहीं सकते हैं ना, क्योंकि कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। तीन को कैसे कवर किया जाए वही इस टॉपिक में आपको डिस्कस किया जाएगा, जो आगे आपके लिए सरप्राइज रहने वाला है। वो आपको 3 मार्क्स ज़रूर दिला सकता है, क्योंकि ऑल दो 7 मार्क्स तो सब ले सकते हैं, क्योंकि इस 3 मार्क्स को लेने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा वो हम आपको करवाएंगे। आप उसके लिए आप बेफिक्र रहिए। एंशिएंट में आपको क्या किया जाएगा ताकि आपको 3 मार्क्स मिले, ठीक है। उसके लिए हम आपको तैयार करवाएंगे इंडस वैली सिविलाइजेशन, उसके बाद रिलीजियस, रिलीजन जो कि बुद्धिज़्म और जैनिज़्म है, ठीक है, तो वो आपको अगर आप ये दो टॉपिक्स अच्छे से तैयार करें तो आपको ज़रूर ये हेल्प करेंगे और आपकी ये हेल्प आपके लिए आपको मार्क्स दिलवा सकती है, तीन मार्क्स, ठीक है। उसके अलावा मेडिवल में हम ऐसा क्या पढ़ें कि जो हमें मेडिवल को लाइक बहुत सारे बच्चों को तंगी आती है इन दो में, लाइक एंशिएंट और मेडिवल में, तो ऐसा क्या पढ़ा जाए जो मेडिवल को भी हमें कवर करवा दे। मेडिवल में हम लोग पढ़ेंगे जितने भी अटैक्स हुए हैं, लाइक मोहम्मद गोरी ने अटैक्स किए थे, मोहम्मद गजनी ने अटैक्स किए थे, कोणार्क टेम्पल जो सन टेम्पल है उसके अटैक्स, अगर हम लोग इन अटैक्स को ही अगर ऑन the whole cover करेंगे तो हमें बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। और ये तीन मार्क्स जो आपको तंग करते हैं हमेशा, ये तीन मार्क्स आपको ज़रूर मिलेंगे, we are sure, we are damn sure. आप लोग अगर इन इनको ही अगर पढ़ने को बैठेंगे ना, अगर सारे सिलेबस को, तो आप 40 डेज में नहीं कवर कर पाएंगे। That's that is a fact. But आपको क्या करना है, इन तीन चीज़ों को आपने अच्छे से पढ़ना। मॉडर्न को तो आपको ऑल दो कुछ भी छोड़ नहीं सकते हैं, लेकिन आपको मॉडर्न पूरा का पूरा पढ़ना पड़ेगा। एंशिएंट और मेडिवल में ये ये टॉपिक्स आप तैयार करिए, आपको ज़रूर बेनिफिशियल रहेंगे। उसके अलावा आपके लिए एक बहुत बड़ा सरप्राइज है जो NEXT EXAM IQ के प्लेटफॉर्म में आपको मिलने वाला है और आप हमारे साथ बने रहें। इसके बाद ज्योग्राफी की बात करें, ज्योग्राफी में ऐसा क्या पढ़ा जाए, क्योंकि ज्योग्राफी के सिलेबस में अगर आप देखोगे तो वो भी एक अम्ब्रेला टर्म दी है, कुछ भी स्पेसिफिक नहीं है सब इंस्पेक्टर के एग्जाम में। ज्योग्राफी में हम लोग ट्राई करेंगे कवर करने की Indian geography and world geography. Indian geography में हम क्या पढ़ें, क्योंकि इंडियन ज्योग्राफी भी तो बहुत बड़ी ज्योग्राफी है। फिजियोग्राफिक डिवीजन अगर लेके अगर हम लोग बैठ जाएं, फिजियोग्राफिक डिवीजन ही बहुत बड़ी है। उसमें हमने रिवर्स पढ़नी है, माउंटेन्स पढ़नी है, पासिस पढ़ने हैं, सॉइल्स पढ़ने हैं, रिवर्स के ट्रिब्यूटरीज पढ़नी है, और रिवर की ट्रिब्यूटरीज पढ़ने बैठ जाएंगे तो पूरा साल निकल जाएगा। सो, हम लोग आपके साथ तैयारी तैयारी करवाएंगे, आपको अच्छे से तैयार करवाएंगे ताकि आप ज़रूर पास होके निकलेंगे इस एग्ज़ाम से। इंडियन ज्योग्राफी में हम लोग पढ़ेंगे सबसे पहले तो इंडिया की लोकेशन, वो तो पूछी ही जाती है हर बार। इंडिया की लोकेशन हमें ज़रूर पता होनी चाहिए। लॉन्गिट्यूड क्या होता है, लैटिट्यूड क्या होता है, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम क्या है, मिर्ज़ापुर की क्या खासियत है, वो भी हमें ज़रूर पता होनी चाहिए। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कौन कौन से स्टेट से होके गुजरता हमें ज़रूर पता होने चाहिए। ये लोग, ये सर आप साथ साथ इसको नोट डाउन भी करें, क्योंकि आपने एट the end अगर इनको ही अगर आप जो मैं बोल बोलता जा रहा हूँ, अगर वही टॉपिक्स आपने क्लियर कर दिए, अच्छे से फोकस करके पढ़ा, we are sure, we are damn sure कि आप लोग ज़रूर क्रैक कर पाएंगे इस एग्ज़ाम को और आप फिजिकल के लिए ज़रूर जा पाओगे, क्योंकि पहले एग्ज़ाम रिटन होने वाला है, उसके बाद ही फिजिकल होने वाला है।
वर्ल्ड ज्योग्राफी की बात करें सर, वर्ल्ड ज्योग्राफी में हमें कंटिनेंट ज़रूर पढ़ने हैं, जितने भी वर्ल्ड के कॉन्टिनेंट्स हैं, ठीक है, जितने भी सिटीज़ हैं, important cities, UNESCO world heritage sites हमें ज़रूर पढ़ने हैं जो लेटेस्ट न्यूज़ में रहे हैं। कश्मीर का भी आप मान लो, अब निशात बाग भी यूनेस्को के लिए इम्पॉर्टेंट बनता जा रहा है, ठीक है। और जो अभी भी जो दुर्गा पूजा को हमें यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का टैग मिला है वो भी ज़रूर पढ़ना, क्योंकि एट the end आपको पूछा करंट अफेयर से ही रिलेटेड पूछा जाएगा। कोई भी ऐसा वेटलैंड, कोई भी ऐसा डैम मान लो, कोई भी ऐसा लेक मान लो जो कि अभी न्यूज़, लेटेस्ट न्यूज़ में रहा हो, वो ज़रूर पूछ लिया जाएगा और वो ज़रूर देखने को मिलेगा, we are sure. World geography में जितनी भी कंट्रीज़ हैं उन कंट्रीज़ की रिवर्स को पढ़ लें, अच्छे से पढ़ें, उसको एनालाइज करें। और ज़रूर आप एक ज्योग्राफी पढ़ने के लिए आप ज़रूर ग्लोब, ग्लोब ले लें एक, और मैप ज़रूर ले लें, इंडिया का भी वर्ल्ड का भी मैप ज़रूर ले लें, क्योंकि एट the end आपको रट्टा नहीं मारना है, समझ के पढ़ना है, ठीक है। उसके बाद पॉलिटी, अब आप सर कहेंगे, कमेंट ज़रूर आएंगे कि सर हम ग्लव्स भी, अभी ग्लोब भी ले लेंगे, वर्ल्ड का अर्थ का ग्लोब ले लेंगे, उसके बाद मैप लेके बैठ के पढ़ने शुरू हो जाएंगे, तो हमें 40 दिन में कैसे कवर करेंगे। लेकिन आप जो भी पढ़ें, because we are not sure कि आप जितने भी अब यूट्यूब चैनल देख रहे हैं वो सब कॉन्फिडेंशियली कह रहे हैं हमारा पेपर आएगा, हमारा पढ़ाया हुआ आएगा, लेकिन ऐसा नहीं होता है। एट the end book से हम ज़रूर, हमें ज़रूर पढ़ना चाहिए। मोस्ट ऑफ the student क्या होता है कि वो पढ़ते हैं सिर्फ यूट्यूब चैनल से और वो नहीं क्लियर कर पाते हैं, because वो उन्होंने बुक को रीड आउट नहीं किया होता है। N C E R T, look, N C E R T का क्या काम है? अब हम एन सी ई आर टी को भगवान मान लेते हैं, खुदा मान लेते हैं। एन सी ई आर टी कोई खुदा नहीं है। एन सी ई आर टी का सिर्फ इतना काम है, एन सी ई आर टी आपको ये बताती है कि सिलेबस ये है, सिर्फ एक विज़न देता है कि हाँ एन सी ई आर टी में जो जो टॉपिक्स दिए हैं वो हमने पढ़ने हैं। लाइक ये नहीं है कि एन सी ई आर टी में सारा मटेरियल मिलेगा आपको। एट the end आपको डिफरेंट टॉपिक्स को, डिफरेंट बुक्स को आपको करना पड़ता है, फॉरवर्ड करना पड़ता है अपने पढ़ाई, पढ़ाई के लिए, ठीक है। ऐसे नहीं है कि आप लोग कहें कि खाली एन सी ई आर टी पढ़ के हम सारा सिलेबस कर, कवर करके जा सकते हैं, ऐसा नहीं है। एन सी ई आर टी को सिलेबस मान लिया जाना चाहिए, ठीक है। यही हम लोग गलती कर देते हैं। और उसके बाद हम पॉलिटी की बात करें तो सबसे बड़ा पहाड़ जो है, पहाड़ नहीं कह सकते, टॉपिक है जो making, making of Indian constitution, जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो हम कह सकते हैं हिस्ट्री मानी जाती है पॉलिटी की। क्या क्या हुआ था मेकिंग ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में, वो ज़रूर पता होना चाहिए। उसके बाद बात करेंगे हम, अ, fundamental rights, fundamental duties, DPSP, ये ज़रूर पढ़ें। पावर्स ऑफ प्रेसिडेंट पढ़ लें, गवर्नर की पावर, गवर्नर को अपॉइंट कौन करता है, ये सब कुछ हमें पता होना चाहिए, ठीक है, because at the end यहीं से क्वेश्चन आने वाले हैं, तो इन, इन टॉपिक्स को ज़रूर पढ़ लें। कौन सा आर्टिकल, कौन सी अमेंडमेंट हुई है, लेटेस्ट अमेंडमेंट्स भी पढ़ लें, कितनी अभी तक अमेंडमेंट हुई है, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट क्यों इंपॉर्टेंट है, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन किसको कहते हैं, ठीक है, ये आपको सारा पता होना चाहिए।
सो, उसके बाद लास्ट हमारे पास बचता है जो हमें पढ़ना है, ज़रूर हम पढ़ेंगे इसको, जनरल साइंस को, बाकी भी पढ़ेंगे, जनरल साइंस को भी पढ़ेंगे। जनरल साइंस में हम पढ़ेंगे फिजिक्स को, केमिस्ट्री को और बायो को। सो फिजिक्स में हमें क्या पढ़ना है जिससे हमें कवर हो जाए फिजिक्स भी और हमें मार्क्स भी मिले। फिजिक्स में आपको सबसे ज़्यादा वेक्टर और स्केलर क्वांटिटीज़ पता होनी चाहिए, सारी पता होनी चाहिए, सबसे ज़्यादा क्या सारी पता होनी चाहिए। उसके बाद एसआई यूनिट्स सारे पता होने चाहिए जितने भी हैं। एसआई यूनिट्स के बाद आप लोग केमिस्ट्री की बात करें, ये, ये अगर आप दो भी कर लोगे तो भी आपको कवर कर पाओगे, मैक्सिमम आप कर पाओगे, क्योंकि ज़्यादा जो होगा ना क्वेश्चन का लेवल जो होगा बेसिक होगा, ज़्यादा कोई हाई लेवल का इतना पेपर भी नहीं रहने वाला। ऑल्दो थोड़ा सा डेप्थ होने वाला है लास्ट टाइम के कंपैरिजन में, लेकिन होना यही है लास्ट में। केमिस्ट्री की बात करें तो आपको पीरियोडिक टेबल अच्छा पता होना चाहिए, सारा पता होना चाहिए, और साथ इसके साथ कार्बन ज़रूर पढ़ लेना। कार्बन ने तो सबकी दिमाग खराब ही कर रखा है, टेंथ से ही स्टार्ट हो जाता है, इलेवेंथ में भी होता है, मिड में जाके कहीं कार्बन ख़त्म होता है, ठीक है। कार्बन की बॉन्डिंग जो होती है, कोवेलेंट बॉन्ड क्यों बनाता है, ये भी हमें पता होना चाहिए। कार्बन को अच्छे से पढ़ लेना। उसके बाद जो आजकल चल रहा है डे टू डे लाइफ में, क्या क्या हमारे लिए इम्पोर्टेंट, केमिस्ट्री में क्या क्या है हमारे जो डे टू डे लाइफ में रिलेटेड है, ये भी पढ़ लेना। उसके बाद बायो की बात करेंगे। बायो में हमें क्या पढ़ना है, बायो में हमें बॉटनी ज़ूलॉजी को लेके नहीं बैठना है। बायो में हमने simple human physiology, human anatomy को डिस्कस करेंगे, ठीक है, क्योंकि बॉटनी ज़ूलॉजी को इतना ज़्यादा पूछा नहीं जाता है। लास्ट में ह्यूमन फिजियोलॉजी और ह्यूमन एनाटॉमी ही पूछी जाती है। लाइक आईज, सेल पढ़ लेना, टिश्यूज़ पढ़ लेना, ऑर्गेनिज्म पढ़ लेना, ऑर्गन सिस्टम पढ़ लेना। और इसके अलावा लाइक कोविड का टाइम चल रहा है तो कोविड हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट बनता जा रहा है, ठीक है। कोविड को पढ़ लेना, कोविड की कौन सी वैक्सीन कौन सी स्टेट ने कब निकाली थी, सॉरी स्टेट ने नहीं कंट्री ने कब निकाली थी, ये भी आप देख लेना। उसके अलावा हमारा ब्लड को पढ़ लेना, ब्लड के ब्लड बहुत इंपॉर्टेंट है, रेस्पिरेटरी इंपॉर्टेंट है कोविड के अकॉर्डिंग, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट बहुत इंपॉर्टेंट बनता जा रहा है कोविड का देखते हुए। ब्लड को पढ़ लेना, डब्ल्यू बी सी ज़रूर पढ़ना, आर बी सीज और डब्ल्यू बी सीज, क्योंकि डब्ल्यू बी सीज की भी रिलेशन हमारे कोविड के साथ है। और ये टाइटल्स हैं, कुछ सेल के टाइटल्स होते हैं, like mini policeman of cell किसको कहते हैं, कौन सा सेल है जिसको माइक्रो पुलिसमैन कहा जाता है। डब्ल्यू बी सीज में आपको ज़रूर देखने को मिलेगा, हम भी आपके साथ डिस्कस करेंगे। और लास्ट में आपके साथ हम जो सरप्राइज़ लेके आए हैं वो आपको ज़रूर अब डिस्कस करने वाले हम। सो आपके लिए ये सरप्राइज़ ये है कि हम लोग एक TONIC BATCH लेके आए हैं आपके लिए।
ये टॉनिक बैच क्या होगा आपके लिए? ये आपको टॉनिक का काम करेगा, because time 40 दिन रह गए हैं, आप बीमार हो चुके हो, तो आपको इस टॉनिक की बहुत ज़रूरत है, इस टॉनिक बैच की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। इस टॉनिक बैच में क्या रहने वाला है, सबसे पहले हम मैं आपको बता दूं, इस टॉनिक बैच में जितने भी ये, अ, मैंने आपको सिलेबस के ये पार्ट्स लिखाए हैं, इन पार्ट्स के MCQs in the form of MCQs आपको डिस्कस किए जाएंगे। सो, आपका काम ये रहने वाला है कि आप लोग पढ़ेंगे, आप अपनी बुक से पढ़ें, जो भी आप, अ, लाइक स्टडी मटेरियल आपने रेफर कर रखा है उसको अच्छे से पढ़ लें, जो जो भी मैंने आपको इस वीडियो में बताया नोट डाउन कर लें, और लिखने के बाद आप लोग इस, इस टॉपिक्स पे आप फोकस करना शुरू कर दें। और एट the end सब लोग ये एनालाइज करने जाते हैं कि हाँ हमें कितना आता है, उसके लिए हम लोगों ने आपके लिए टॉनिक बैच स्टार्ट किया है। टॉनिक बैच में आपके लिए क्या रहने वाला है, जितने भी ये, अ, टॉपिक्स दिए गए हैं इन टॉपिक्स के एमसीक्यूज़ आपको दिए जाएंगे, एमसीक्यूज़ को डिस्कस किया जाएगा, एमसीक्यूज़ के ऑप्शंस को डिस्कस किया जाएगा इनफैक्ट, ताकि आपको एक ही क्वेश्चन से चार क्वेश्चंस निकल के सामने आए। तो ये टॉपिक हमारा स्टार्ट रहेगा, ये बैच हमारा स्टार्ट रहेगा, आपको डेली एमसीक्यूज़ मिलेंगे और आप डिस्कस करेंगे, और टॉपिक वाइज एमसीक्यूज़ रहेंगे, हर एक टॉपिक के एमसीक्यूज़ रहेंगे और आपको ये एमसीक्यूज़ डिस्कस किए जाएंगे आपके साथ in the form of like mock test कह सकते हैं। लेकिन ये टॉनिक बैच रहेगा, इसका प्लेलिस्ट आपको क्रिएट कर दी जाएगी, आज ही कर दी जाएगी और कल से आपको ये एमसीक्यूज़ मिलने शुरू हो जाएंगे। सो हमारे साथ जुड़े रहें क्योंकि ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है और ये टॉनिक आपके इतने काम आएगी कि आपको ज़रूर आपको एक फिजिकल के लिए ज़रूर लेके जाएगी, वी आर श्योर। सो जुड़े रहें हमारे साथ, thank you. <laughs>